नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य विभाग में भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाएगा। तो इन पदों के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, आप लोग का चयन किस प्रकार से किया जाएगा, प्रति माह कितना वेतन दिया जाएगा, ऑनलाइन आवेदन करना है या ऑफलाइन आवेदन करना है, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी ही काम की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि ऐसी ही काम की वीडियो जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है या सुझाव है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। विज्ञापन जारी किया है कार्य मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाएगा। जो भी इच्छुक आवेदक इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला जांजगीर चांपा के नाम से 4 मई 2022 शाम 5 बजे से पहले रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अगर आप लोग अन्य माध्यम से आवेदन करते हो तो आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। प्रोग्राम एसोसिएट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा तीस हजार रुपये। नर्सिंग ऑफिसर के टोटल बत्तीस पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा सोलह हजार पाँच सौ रुपये। फिजियोथेरेपिस्ट के टोटल तीन पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा अट्ठारह हजार रुपये। इसी प्रकार अकाउंटेंट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा सोलह हजार रुपये। प्रोग्राम एसोसिएट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा तीस हजार रुपये। दोस्तों, आप लोग यहाँ शैक्षणिक योग्यता देख सकते हो क्या-क्या मांगा गया है। सभी पदों के बगल में शैक्षणिक योग्यता दिया गया है। सेक्रेटरियल असिस्टेंट के टोटल चार पद पर भर्ती किया जाएगा, अलग-अलग विभाग में प्रति माह वेतन दिया जाएगा तेरह हजार छह सौ पचास रुपये। जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा बारह हजार रुपये। डेंटल असिस्टेंट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा चौदह हजार रुपये। अकाउंटेंट के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा सोलह हजार रुपये। इसी प्रकार काउंसलर के टोटल दस पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा बारह हजार रुपये। काउंसलर ब्लड बैंक के लिए एक पद पर भर्ती किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता आप लोग यहाँ पर देख सकते हो क्या मांगा गया है, प्रति माह वेतन दिया जाएगा तेरह हजार रुपये। टीबीएचबी के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा चौदह हजार रुपये। दोस्तों, आप लोग वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। लैब टेक्नीशियन ब्लड बैंक के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा तेरह हजार रुपये। S T L S lab supervisor के एक पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा सत्रह हजार पाँच सौ रुपये। इसी प्रकार सिक्योरिटी गार्ड के टोटल चार पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा दस हजार रुपये।
हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर संगवारी के टोटल दो पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा तेरह हजार पाँच सौ रुपये। सपोर्ट स्टाफ हाउस कीपिंग के टोटल आठ पद पर भर्ती किया जाएगा, अटेंडेंट के दो पद, आया के टोटल छह पद पर भर्ती किया जाएगा, क्लीनर के तीन पद पर भर्ती किया जाएगा। इन सभी पदों के लिए जो चतुर्थ श्रेणी के पद पर भर्ती किया जाना है उसके लिए जो प्रति माह वेतन दिया जाएगा आठ हजार आठ सौ रुपये। और आप लोग इसी के बगल में शैक्षणिक योग्यता क्या मांगा गया है देख सकते हो, कितने कितने पद पर भर्ती किया जाएगा वो भी आप लोग वर्गवार देख सकते हो। जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए 18 वर्ष, अधिकतम आयु होनी चाहिए 70 वर्ष चिकित्सकीय पद हेतु तथा चौंसठ वर्ष आयु होना चाहिए प्रबंधकीय पद हेतु। आयु की गणना किया जाएगा 1 जनवरी से किया जाएगा। और दोस्तों आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो किस प्रकार से आप लोगों का चयन किया जाएगा। अभ्यर्थी को कौशल परीक्षा, साक्षात्कार या फिर लिखित परीक्षा हेतु निर्धारित कुल अंकों का 30% अंक अर्जित करना अनिवार्य होगा। और भी दोस्तों यहाँ पर अन्य यहाँ योग्यता दिया गया है, किस प्रकार से आप लोगों का चयन किया जाएगा यहाँ पर पूरा डिटेल से बताया गया है। आप लोग वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। और दोस्तों जिस दिन आप लोगों का लिखित परीक्षा या कौशल परीक्षा या साक्षात्कार लिया जाएगा उस दिन आप लोगों को ये सभी दस्तावेज डॉक्यूमेंट ले, को लेकर उपस्थित हो जाना है। आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो, पॉइंट वाइज यहाँ पर बताया गया है कि कौन-कौन सा दस्तावेज डॉक्यूमेंट को लेकर उपस्थित होना है, जाना है। और इसी विज्ञापन के नीचे जो आवेदन पत्र का प्रारूप है वो संलग्न है, अटैच है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों इसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। तो दोस्तों अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके और अच्छे से पढ़ सकते हो। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि ऐसी ही काम की वीडियो जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।